एट क्वेश्चन पूछा गया है, पूछा गया है परसों हेतु संकेत उत्पन्न होते हैं। जो डिलीवरी होते हैं, जो डिलीवरी की प्रोसेस होती है, उसके लिए जो है, जो इंडिकेशन मतलब संकेत जो है किसके द्वारा उत्पन्न होता है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है अपरा तथा पूर्ण विकसित गर्भ दोनों से, सेकेंड है ऑक्सीटोसिन द्वारा, थर्ड है केवल अपरा द्वारा, एंड फोर्थ ऑप्शन है केवल पूर्ण विकसित गर्भ द्वारा। तो जो डिलीवरी, जब डिलीवरी होने वाला होता है तो जो डिलीवरी के मतलब इंडिकेशन होते हैं, संकेत जो है उत्पन्न होते हैं, वह हो जाता है, वह जो है अपरा तथा पूर्ण विकसित गर्भ दोनों के द्वारा होता है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाला ऑप्शन जो है राइट ऑप्शन है, अपरा तथा पूर्ण विकसित गर्भ दोनों से। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, मनुष्य में किस प्रकार के दांत पाए जाते हैं? ह्यूमन में जो है किस प्रकार के टीथ जो है प्रेजेंट होते हैं? फर्स्ट है एक्रोडोंट, सेकेंड है थीकोडोंट, एंड थर्ड है पॉलीफायोडोंट, एंड फोर्थ है मोनोफायोडोंट। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, थीकोडोंट। अगला क्वेश्चन है, मेढक के हृदय में हृदय पेशियाँ कुछ तंतुओं द्वारा निर्मित होती हैं। फर्स्ट ऑप्शन है पुरकिंजे तंतु, सेकेंड है पेशी सूत्र, थर्ड है टीलोडेंड्रिया, एंड फोर्थ ऑप्शन है पेशी स्तंभ। तो यहाँ पे पूछा कि मेढक का जो हार्ट होता है फ्रॉग का, उसकी जो है हार्ट मसल्स होती हैं किन फाइबर से मिलकर बनी होती हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, पुरकिंजे तंतु या पुरकिंजे फाइबर्स। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब का मान होता है। जो ह्यूमन होता है उनमें प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब का मान कितना होता है? फर्स्ट ऑप्शन है 150 अपान 180 M M H G, second है 120 अपान 80 M M H G, and third है एक हंड्रेड अपान एक सौ पचास M M H G, and fourth है fifty upon sixty M M H G. तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा डियर स्टूडेंट वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, एक सौ बीस अपान अस्सी एम एम एच जी। जो बी पी होता है, नॉर्मल बी पी जो होता है वह एक सौ बीस अपान eighty M M H G जो है, एम एम एच जी जो है होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, पेशीय थकान निम्न में से किसके एकत्रित होने के कारण होती है? फर्स्ट ऑप्शन है पायरुविक अम्ल, सेकेंड है एटीपी, थर्ड है लैक्टिक अम्ल, एंड फोर्थ ऑप्शन है कार्बन डाइऑक्साइड। तो जो मसल फैटिग होती है वह किसके कारण होता है? तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, जो लैक्टिक अम्ल है यही जो है मसल्स में स्टोर हो जाता है, जिसके कारण जो है पेशीय थकान होती है।
अगला क्वेश्चन है, कोहनी संधि है, जो कोहनी है वह किसके मतलब किसके मध्य की जो है जॉइंट है। फर्स्ट है खूटीदार संधि, सेकंड है कब्जा संधि एंड थर्ड है विसर्पी संधि, फोर्थ है कंदुक खलिका संधि। तो कोहनी संधि का यहाँ पे जो है जॉइंट मतलब जो है बीच बिटवीन ना पूछ के जो है या इसका जो है टाइप पूछा गया यहाँ पे कि किस किस टाइप की यह जो है संधि है। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी वाला, कब्जा संधि। अगला क्वेश्चन है, रेडियस नामक अस्थि होती है। फर्स्ट ऑप्शन है भुजाओं में, सेकंड है पैरों में, थर्ड है श्रोणी मेखला में एंड फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो रेडियस नामक अस्थि जो है वह उपस्थित होती है भुजाओं में। यहाँ पे जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है राइट ऑप्शन है, रेडियस नामक अस्थि होती है भुजाओं में। अगला क्वेश्चन है, कशेरुकाओं का सही क्रम है। जो टिब्रा होते हैं उस उनका जो है करेक्ट सीक्वेंस क्या होता है यहाँ पे यही पूछा है। फर्स्ट ऑप्शन है cervical, thoracic, lumbar, sacral and second option है thoracic comma lumbar comma cervical comma sacral, third है sacral comma cervical comma lumbar comma thoracic, fourth option है lumbar comma thoracic comma sacral comma cervical. तो कशेरुकाओं का सही क्रम का जो है वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जो सर्वाइकल, देन उसके बाद थोरेसिक, देन इसके बाद लंबर एंड then last में सैक्रल जो है आता है। अगला क्वेश्चन है, पेशियों के मोटे तंतु निर्मित होते हैं, जो मसल है उनके थिक फाइबर किसके द्वारा जो है फॉर्म्ड होते हैं, बनते हैं। फर्स्ट है एक्टिन द्वारा, सेकंड है ट्रोपोनिन द्वारा, थर्ड है ट्रोपोमायोसिन द्वारा एंड फोर्थ है मायोसिन द्वारा। तो जो पेशी पेशियों के मोटे तंतु होते हैं वह जो है मायोसिन द्वारा बनते हैं। ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट ऑप्शन है इस क्वेश्चन का। सेकंड क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ब्रेन स्टेम का भाग नहीं है। यहाँ पे पूछा कि कौन ब्रेन स्टेम का पार्ट नहीं है। फर्स्ट है प्रमस्तिष्क, सेकंड है पोन्स वेरोलाई, थर्ड है मेडुला ऑब्लांगेटा एंड थर्ड है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, पर मस्तिष्क। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन तंत्रिका के विध्रुवण की अवस्था को प्रदर्शित करता है। विध्रुवण का मतलब डीपोलराइजेशन की प्रोसेस को। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है आयन चैनल द्वारा एन ए पॉजिटिव भीतर प्रवेश करते हैं, सेकंड है चैनल द्वारा एन ए पॉजिटिव बाहर निकलते हैं, थर्ड है के पॉजिटिव चैनल खुले रहते हैं एंड लास्ट ऑप्शन है उपरोक्त सभी ऑल ऑफ these. तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, आयन चैनल द्वारा एन ए पॉजिटिव जो है भीतर इंटर करने लगते हैं, प्रवेश करते हैं। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में लार का स्रावण नियंत्रित होता है। फर्स्ट ऑप्शन है मेडुला ऑब्लांगेटा द्वारा, सेकंड है मेसेनसेफेलॉन द्वारा एंड थर्ड है हाइपोथैलेमस द्वारा, फोर्थ है अनुमस्तिष्क द्वारा। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, मेडुला ऑब्लांगेटा द्वारा।
अगला क्वेश्चन है, आपातकाल इमरजेंसी के दौरान स्रावित होने वाला हार्मोन है। फर्स्ट है एल्डोस्टेरॉन, सेकेंड है थायरॉक्सिन, थर्ड है एड्रीनेलिन एंड फोर्थ है कैल्सीटोनिन। तो आपातकालीन, आपातकाल मतलब इमरजेंसी के दौरान कौन सा हार्मोन स्रावित होता है यही बताना है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, एड्रीनेलिन। जब इमरजेंसी का, जैसे कि आप अपने रूम से निकले, अचानक आपके सामने सांप आ गया तो आपकी बीपी जो है बढ़ जाती है, तो उस उस टाइम जो है एड्रीनेलिन या जो है एपिनेफ्रिन, इसी का नेक्स्ट नेम जो है एपिनेफ्रिन है। एपिनेफ्रिन जो है वह सिक्रीट होने लगती है एड्रिनल जो अधिवृक्क ग्लैंड ग्रंथि है, एड्रिनल ग्लैंड, उसी से जो है यह हार्मोन जो है सिक्रीट होने लगता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में हाइपोथायरॉयडिज्म के कारण उत्पन्न रोग है। फर्स्ट है आउटुआ मंता, सेकेंड है ग्रेविस रोग, थर्ड है पल्मर्स रोग एंड फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, आउटुआ मंता। अगला क्वेश्चन है, मानव में जिस समय अग्नाशय रस ग्रहणी में छोड़ा जा रहा होता है तब उनमें निम्नलिखित में से कौन सा एक एंजाइम मौजूद होता है? उसी एंजाइम का नाम बताना है यहाँ पे। फर्स्ट ऑप्शन है ट्रिप्सिन, सेकेंड है एंटेरोकाइनेज, थर्ड है ट्रिप्सिनोजन एंड फोर्थ है काइमोट्रिप्सिन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, जो ट्रिप्सिनोजन है वही जो है उस समय मौजूद होता है। अगला क्वेश्चन है, दो दोस्त एक ही मेज पर बैठे साथ साथ खाना खा रहे हैं, उनमें से एक को कुछ खाना निगलते समय अचानक धसका लगने लगा, या धसका लगना किस भाग के अनुचित गति के कारण हुआ होगा? तो उसी पार्ट का हम लोग को यहाँ पे नाम बताना है। फर्स्ट ऑप्शन है जीभ, सेकेंड एपिग्लॉटिस कंठच्छद, थर्ड है डायाफ्राम मध्यपट एंड फोर्थ है गर्दन। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, एपिग्लॉटिस, जो कंठच्छद है उसी से जो है उसी की वजह से वहाँ पे जो है धसका लगने लगा थोड़ा। अगला क्वेश्चन है, अधिकांश व्यक्तियों के लिए चेतन प्रयास द्वारा श्वसन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सी संभावना है? फर्स्ट है व्यक्ति पूर्णतया ऑक्सीजन रहित वायु सांस द्वारा बाहर निकाल सकता है। सेकेंड है व्यक्ति नाक एवं मुख दोनों को बंद रखते हुए यूस्टेकियन नलिकाओं द्वारा वायु उच्छ्वासित कर सकता है। एंड थर्ड ऑप्शन है व्यक्ति पसलियों को हिलाए बिना केवल डायफ्राम की गति द्वारा चेतन रूप से निश्वसन एवं उच्छ्वसन कर सकता है। फोर्थ ऑप्शन है चेष्टा पूर्वक उच्छ्वसन द्वारा फेफड़ों से वायु बाहर निकाल कर उन्हें पूर्णतया खाली किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो श्वसन के संबंध में करेक्ट ऑप्शन है वह जो है ऑप्शन नंबर सी वाला है। व्यक्ति जो है पसलियों को हिलाए बिना बिना अपने रिब्स को जो है मूवमेंट किए वह जो डायफ्राम की गति द्वारा जो है चेतन रूप से निश्वसन एवं उच्छ्वसन कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, शरीर के ऊतकों द्वारा रुधिर में निर्मुक्त की जाने वाली CO2 का अधिकांश भाग निम्नलिखित में से किस रूप में उपस्थित रहता है? फर्स्ट ऑप्शन है रुधिर प्लाज्मा तथा आरबीसी में बाइकार्बोनेट के रूप में। सेकेंड है रुधिर प्लाज्मा में मुक्त CO2 के रूप में। थर्ड है सेवेंटी परसेंट में कार्बमीनो हीमोग्लोबिन तथा थर्टी परसेंट बाइकार्बोनेट के रूप में। फोर्थ है आरबीसी में कार्बमीनो हीमोग्लोबिन के रूप में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, रुधिर प्लाज्मा तथा आरबीसी में बाइकार्बोनेट के रूप में। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य में पक्ष्माभी स्तंभीय उपकला पाई जाती है। यह क्वेश्चन जो है 2020 के एंट्रेंस एग्जाम में आया था, DPHARMA के 2020 वाले एंट्रेंस एग्जाम में आया था। तो यहाँ पे जो है पूछा है मनुष्य में पक्ष्माभी स्तंभीय उपकला कोशिकाएं पाई जाती हैं। फर्स्ट है श्वसनिकाओं एवं फैलोपियन नलिकाओं में। देन उसके बाद दिया गया है पित्तवाहिकी वाहिका एवं ग्रसनी में। थर्ड ऑप्शन है फैलोपियन नलिकाओं एवं मूत्र मार्ग में। एंड लास्ट ऑप्शन है यूस्टेकियन नलिका तथा आमाशयी स्तर में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, जो पक्ष्माभी सिलिएटेड स्तंभीय कॉलुमनर एपिथेलियम जो सेल्स हैं वह जो है श्वसनिकाओं एवं फैलोपियन नलिकाओं में प्रेजेंट होते हैं। अगला क्वेश्चन है, पेशियों का प्रकार होता है हमारे हमारी हृदय में अनैच्छिक एवं अरेखित चिकनी पेशियां। थर्ड सेकेंड ऑप्शन है आंत में रेखित एवं अनैच्छिक पेशियां। थर्ड ऑप्शन है जांघों में रेखित एवं ऐच्छिक पेशियां। एंड लास्ट ऑप्शन ऊपरी भुजा में चिकने पेशी तंतु जो कि आकृति में तर्क रूप होते हैं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, जो आंत में रेखित पेशी हो, आंत में जो पेशी प्रेजेंट होती है वह जो है रेखित एवं अनैच्छिक पेशी होती हैं। अगला क्वेश्चन है, रुधिर वाहिकाओं को स्तरित करने वाली कोशिकाएं संबंधित होती हैं। फर्स्ट है चिकने पेशीय ऊतक से, सेकेंड है शल्की उपकला से, एंड थर्ड है स्तंभाकार उपकला से, एंड फोर्थ है संयोजी ऊतक से। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर बी वाला, शल्की उपकला से। शल्की को जो है इंग्लिश में स्क्वेमस, स्क्वेमस एपिथेलियम सेल्स जो है वह जो है रुधिर वाहिकाओं की दीवार को स्तरित करती हैं। अगला क्वेश्चन है, हिस का बंडल मानव के निम्नलिखित में से किस अंग का एक भाग है? फर्स्ट ऑप्शन है हृदय, सेकेंड है वृक्क, थर्ड है अग्नाशय, फोर्थ ऑप्शन है मस्तिष्क। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला। जो हार्ट है जब आप उसका डायग्राम ड्रा करेंगे तो उसमें आपको जो है बंडल ऑफ हिज जो है दिखाई देगा, वहाँ पे जो है इस हिज का बंडल का जो पार्ट है वहाँ पे दिखाई देगा।
अगला क्वेश्चन है, रुधिर दाब के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? फर्स्ट ऑप्शन है hundred upon fifty five M H M M H G आदर्श रुधिर दाब माना जाता है। सेकेंड है one hundred five upon fifty M M H G रुधिर दाब व्यक्ति को अत्यंत सक्रिय बनाता है। थर्ड है one hundred ninety upon one hundred ten M M H G रुधिर दाब जैविक अंगों जैसे मस्तिष्क एवं वृक्क को हानि पहुंचा सकता है। एंड लास्ट ऑप्शन है one hundred thirty upon ninety M M H G को उच्च रुधिर दाब माना जाता है और इसके लिए उपचार की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर सी वाला, जो एक सौ नब्बे अपान एक सौ दस एम एम एच जी का ब्लड प्रेशर होता है वह जो बायोलॉजिकल ऑर्गन जैसे मस्तिष्क एवं वृक्क को हानि पहुँचा सकता है, डैमेज कर देता है। अगला क्वेश्चन है, धमनियाँ ऐसी वाहिकाओं के रूप में सर्वोत्तम प्रकार से परिभाषित की जा सकती हैं। यह जो है 2019 के DPHARMA के ENTRANCE EXAM में क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है रुधिर को हृदय से विभिन्न अंगों तक ले जाती हैं। सेकंड है कोशिकाओं में विभाजित होती हैं, हो जाती हैं तथा पुनर्मिलन द्वारा सिरा का निर्माण करती हैं। थर्ड ऑप्शन है एक अतरंग से दूसरे आतरंग तक रुधिर ले जाती हैं, मतलब एक ऑर्गेन से दूसरे ऑर्गेन में, जो कि इंटरनल ऑर्गेन्स हैं। एंड थर्ड फोर्थ ऑप्शन है विभिन्न अंगों तक ऑक्सीजन रहित रुधिर आपूर्ति करती हैं। तो यहाँ पे धमनियों को क्या बोला कि ऐसी वाहिकाओं वेसल्स के रूप में सर्वोत्तम रूप से परिभाषित कर सकते हैं, वही ऑप्शन बताना है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला। जो धमनियाँ होती हैं वह जो है रुधिर को हार्ट से जो है बॉडी के विभिन्न पार्ट तक जो है ले जाती हैं, और सीरा जो है बॉडी के विभिन्न पार्ट से जो है हार्ट के पास जो है ले आते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रीनल पिरामिड का भाग नहीं है? फर्स्ट ऑप्शन है कुंडलित नलिकाएं, सेकंड है संग्राहक नलिकाएं, एंड थर्ड है हेनले लूप, फोर्थ है परिनलकीय कोशिकाएं। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा हम लोग का ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला। जो कुंडलित नलिकाएं हैं वह जो है रीनल पिरामिड का जो है भाग नहीं है, पार्ट नहीं है। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजनी वर्ज्य पदार्थों के निष्कासन के यूरिकोटिलिक विधि पाई जाती है। यह भी क्वेश्चन जो है 2020 के ENTRANCE EXAM में पुटअप किया गया था। तो फर्स्ट ऑप्शन है अपने पक्षियों एवं एनालिड्स में, सेकंड है उभयचरों एवं सरीसृपों में, थर्ड है कीटों एवं उभयचरों में, एंड लास्ट है सरीसृपों एवं पक्षियों में। तो इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वाला। इसका हमने आपको प्रीवियस वीडियो में ट्रिक बताया था। तो सरीसृप एवं पक्षी जो रेप्टाइल एंड बर्ड्स होते हैं उन्हीं में जो है यूरिकोटिलिक विधि जो है प्रेजेंट होती है। तो अगर आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like and subscribe my channel BiologyTOPTECH। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जुड़े रहें हमारे चैनल BiologyTOPTECH के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन और नेक्स्ट अपडेट के साथ। All of you dear student.